हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, रोज़ की तरह एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ एक बहुत ही काम की वीडियो। इस वीडियो में मैंने आपको बताए हैं ढेर सारे ऐसे अमेजिंग से hacks और कुछ छोटे छोटे घरेलू जुगाड़ जिससे आपके घर के मुश्किल से मुश्किल काम भी बेहद आसान हो जाएंगे। और इन सारी ट्रिक्स की सबसे अच्छी बात यह है कि इनके ऊपर किसी तरीके का कोई भी फालतू पैसा खर्च नहीं होता, बल्कि ये आपके फालतू खर्चे को होने से भी रोकते हैं। तो फिर चलिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करते हैं आज की इस यूज़फुल वीडियो को। वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो हमेशा की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि इस वीडियो का फ़ायदा बाकी लोग भी उठा सकें। तो दोस्तों, हमारे यहाँ पर सबसे पहली और अमेजिंग ट्रिक आती है यहाँ पे चाय पत्ती को लेके। चाय पत्ती का यूज़ हर किसी के घर में सिर्फ चाय के लिए किया जाता है, लेकिन आज मैं आपको इसका एक बेहतरीन इस्तेमाल बताने वाली हूँ जो कि हम हल्दी के साथ करने वाले हैं। तो ये वाली ट्रिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगी। हल्दी हम सबके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है और सदियों से इसका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन चाय पत्ती के साथ इसका इस्तेमाल बहुत ही कम लोग करते हैं। यहाँ पर आपको इसका यूज़ किस तरीके से करना है वो बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए। एक कटोरी में ले लीजिए आप एक चम्मच के करीब चाय पत्ती और आधे चम्मच से भी कम यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी। आप चाहें तो ना बारीक इस तरीके की पाउडर बनी हुई हल्दी भी ले सकते हो या फिर जो हल्दी की गांठें होती हैं उसका इस्तेमाल भी आप इसमें कर सकते हो। इन दोनों चीज़ों को पहले तो आपको बढ़िया से मिक्स कर देना है। इसके बाद हम चलते हैं किचन में और गैस स्टोव के ऊपर इसको रख देते हैं। अब यहाँ पे आपको गैस को ऑन करने के बाद सॉस पैन को इसके ऊपर रखना है और जो चाय पत्ती और हल्दी का मिक्सचर हमने तैयार किया था वो इसके अंदर डालने के बाद आपको एक गिलास के करीब नाप तोल के पानी डाल देना है। इससे ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं करना है और बढ़िया से इसे तब तक उबालना है जब तक कि चाय पत्ती का एक बहुत ही अच्छा सा कलर, ब्राउन कलर ना आ जाए, तब तक इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है। जैसे ही अच्छे से बॉईल हो जाती है तो गैस को बंद कर देना है और इसे ठंडा होने तक इंतज़ार करना है। जब ये थोड़ी सी गुनगुनी हो जाता है पानी तो अब आपको इसको अपने एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है। इसको आपको हमेशा सुबह खाली पेट पीना चाहिए और रात को खाना खाने से दो घंटे बाद आपको ज़रूर पीना चाहिए। इससे इतने ज़्यादा फ़ायदे होते हैं ना, एक तो आपकी इम्यूनिटी पावर बूस्ट होती है। अगर आप weight loss करना चाहते हैं जल्दी तो उसमें तो ये बहुत ही ज़्यादा मददगार होता है। काफ़ी सारे इसके फ़ायदे होते हैं जो कि हमारे शरीर को मिलते हैं। तो हमेशा आप ना इस पानी का ज़रूर से इस्तेमाल करिए और weight loss के लिए तो बिल्कुल ही एक वरदान है। आप इसे यूज़ करके देखिए, बहुत जल्दी से आपका वेट कम होगा और आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी। जो लोग बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है, वायरल फीवर जल्दी हो जाता है, तो उन लोगों के लिए तो ये वाला पानी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। तो आप सभी को ये पानी ज़रूर से पीना चाहिए। चलिए दोस्तों, फटाफट से देख लेते हैं हमारी अगली यूज़फुल ट्रिक को जो कि आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। ये वाला हैक हमारी हाउसवाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। हम सबके घर में मच्छरों को भगाने के लिए जिस अगरबत्ती का इस्तेमाल किया जाता है, इसका यूज़ ज़्यादातर घरों में सिर्फ मच्छरों को भगाने के लिए करते हैं, लेकिन आज कोलगेट के साथ इसका यूज़ बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। तो सबसे पहले आपको अगरबत्ती को बारीक पीसकर पाउडर बना लेना है। इसे थोड़ा सा दरदरा ही रखिएगा।
इसके बाद इसके अंदर आपको कोलगेट के पेस्ट को मिक्स कर लेना है। कोलगेट के साथ अगरबत्ती का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। अब यहाँ पे इसको बढ़िया से आपको मिक्स कर देना है और इसे अच्छी तरीके से इसे कोट कर देना है। इसके बाद ना इसकी छोटी छोटी बॉल्स हम बनाएंगे जो कि हमारे डेली लाइफ को बहुत हद तक आसान करेगी, खासतौर पे उन महिलाओं के लिए जिनके घर में छिपकली और कीड़े मकोड़े कॉकरोचेस बहुत ज़्यादा होते हैं या बार बार हो जाते हैं, खासतौर पे सफाई ना होने की वजह से, तो उन लोगों के लिए ये वाली ट्रिक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगी। क्योंकि जब हम कोलगेट को और अगरबत्ती को इस तरीके से यूज़ करते हैं तो एक केमिकल रिएक्शन होता है, क्योंकि इन दोनों के अंदर काफ़ी सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि कीड़े मकोड़ों को, छिपकली को दूर रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा मददगार होती है। तो यहाँ पे आपको इनकी छोटी छोटी बॉल्स को बना लेना है और रोज़ इसका इस्तेमाल करना है। एक बार आपको बना लीजिए, कम से कम आप इसे दो हफ्ते तक लगातार यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसे यूज़ करने का तरीका आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों जब कभी भी आप अपने किचन में बढ़िया से सफाई कर लेते हैं, खास तौर पर रात के टाइम पे, तो आपको ये छोटी छोटी बॉल्स को अपने किचन एरिया में रख देना है। अगर आपके किचन एरिया में छिपकली ज़्यादा आती हैं या छोटे छोटे कॉकरोचेस कीड़े मकोड़े बहुत निकलते हैं रात के टाइम पे, तो आप यहाँ पर ना इस तरीके से बॉल्स को रख दीजिए। हर उस जगह पे जहाँ पे भी आपको लगता है कि बार बार छिपकली आती है या कीड़े मकोड़े बहुत ज़्यादा आते हैं। अगर आपके घर में चूहे भी ज़्यादा हैं तो आप यहाँ पर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप जब कभी भी चूहों के लिए अगर इनको रख रहे हैं तो इसके ऊपर आप गेहूँ के आटे की कोटिंग कर दीजिएगा, जिससे चूहे बहुत जल्दी इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और इसे खाने के लिए जैसे ही आएंगे इसे खाकर तुरंत वो आपके घर से बाहर निकल जाएंगे। अगला यूज़फुल हैक आता है दोस्तों हमारे यहाँ पर दूध को लेके। दूध का इस्तेमाल हम सबके घर में या तो पीने के लिए या फिर चाय के लिए ही किया जाता है। आज मैं दूध के साथ बिंदी का एक ऐसा यूज़फुल हैक आपको बताऊंगी जो कि सभी महिलाओं के काम आएगा। तो यहाँ पर जो महिलाएं घर में रहती हैं या फिर घर के बाहर जाके काम करती हैं, उन सभी के लिए ये वाला हैक बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। हम सभी को अपने माथे पे बिंदी लगाना बहुत पसंद होता है, सभी लोग लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर दोस्तों अक्सर होता यह है कि जब बिंदी को लगातार हम रोज़ लगाते हैं तो इसके ग्लू से हमारे स्किन पर एक एलर्जी होने लगती है, जिससे कि हमारे स्किन उतरने लगती है, कई बार वहाँ इचिंग होने लगती है या फिर कई बार वो एरिया बिल्कुल वाइट हो जाता है। तो बहुत सारी महिलाओं को ना ऐसी प्रॉब्लम होती है बिंदी लगाने के बाद, खासतौर पे ये जो कागज़ पे चिपकी हुई बिंदियाँ होती है ना, इसको जब हम लगाते हैं तो ऐसी प्रॉब्लम ज़रूर से होती है। इससे छुटकारा पाने के लिए कि कभी भी आपको एलर्जी, इचिंग वगैरह की ऐसी कोई प्रॉब्लम ना हो, तो आप यहाँ पे हमेशा बिंदी लगाने से पहले माथे पर थोड़ा सा आप दूध लगाइएगा। कच्चा दूध हो या फिर उबला हुआ दूध हो, कैसा भी ले लीजिए, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, दोनों ही चीज़ें फ़ायदेमंद रहेंगी। यहाँ पर आपको थोड़ा सा दूध लगाने के बाद बढ़िया से दूध को सुखा लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी आप बिंदी लगाते हैं, चाहे चिपकाने वाली या कागज़ वाली, तो आप कैसे भी यहाँ पे लगा सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि ना तो आपके माथे पे किसी तरीके की कोई एलर्जी होगी, ना ही स्किन ख़राब होगी इसके ग्लू से, और ना ही यहाँ आपकी स्किन वाइट होगी और ना ही किसी तरीके के रैशेज़ या खुजली होगी। तो ये वाली ट्रिक आप यूज़ करके देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा।
अगला यूज़फुल हैक आता है दोस्तों हमारे किचन एरिया से। हम सभी अपने घर में जितने भी मसाले वगैरह होते हैं मसालदानी में रखते हैं, लेकिन कई बार लंबे समय तक जब मसाले ऐसे ही मसालदानी में रहते हैं तो इनमें या तो कीड़े लग जाते हैं या फिर इनमें जाले लग जाते हैं, फफूंदी लग जाती है और ये मसाले बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं। खासतौर पर ऐसा तब होता है जब हम काफ़ी दिनों के लिए घर से बाहर रहते हैं और मसालदानी का डब्बा बिल्कुल बंद रहता है। तो आपको हमेशा यहाँ पर ना एक काम करके रखना चाहिए, हमारी मसालदानी में जो नमक होता है, आपने ध्यान दिया होगा नमक में कभी भी कीड़े नहीं लगते हैं। तो आप थोड़ा सा नमक ना हमेशा अपने सारे मसालों के अंदर डाल दीजिए जिसमें सबसे ज़्यादा या तो नमी आती है या फिर कीड़े लगने की संभावना ज़्यादा होती है। इससे फ़ायदा ये होता है कि इसका यूज़ करने के बाद ना आपके बाकी मसालों में कीड़े बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। ये बिल्कुल आजमाया हुआ ट्रिक है, आप इसे यूज़ करके ज़रूर से रखिएगा। या फिर कभी अगर आपको घर से बाहर जाना है लंबे समय के लिए तो आप यहाँ पे अपनी मसालदानी में या फिर घर में जो आटा होता है, कई बार रखे रखे आटे में भी कीड़े पड़ जाते हैं, तो आप यहाँ पे ना हमेशा नमक का यूज़ करिएगा। आटा अगर ज़्यादा है या थोड़ा है तो आप उसकी क्वांटिटी के हिसाब से नमक उसमें मिला दीजिएगा। इससे फ़ायदा ये होता है कि इन चीज़ों के अंदर यानी खाने पीने की चीज़ों के अंदर नमक की वजह से कीड़े नहीं लगते हैं। तो अगर आपको ये ट्रिक अभी तक नहीं पता थी तो आप इसे यूज़ करिए और अपने खाने पीने की चीज़ों को ख़राब होने से बचा लीजिए। तो दोस्तों जाते जाते कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आप इस वीडियो को अभी इस वक्त कहाँ से देख रहे हैं। अपने नाम के साथ अपने शहर का नाम भी कमेंट ज़रूर से करिएगा।
ये कुछ छोटे छोटे ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स है जिसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी लाइफ तो आसान होती ही है, साथ ही साथ आपके घर के काम भी बेहद आसान हो जाते हैं और इन सारे ट्रिक्स के ऊपर किसी तरीके का कोई भी फालतू खर्चा नहीं होता है। उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलती हूँ आपसे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ कुछ नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।